तेखिए आज हम लोग वरण और ध्वनी वाला टॉपिक जो हिंदी का है वो फ्टार्ट करने वाले हैं ठीक है तो वरण और ध्वनी जो हिंदी का एकदम बेसिक है और यहीं से इस जो है वह स्टार्टिंग पोर्शन है यहां से आप अगर इसको अच्छे से समझना पड़ेगा आपको हिंदी को समझने के लिए ठीक है तो अभी आप लोग देख रहे हैं कि स्टेट में का इक्जाम अभी 29 तरीकों उसका नोटिफ इस दोद इसे विझा बताऊंगो कि याद कैसी रखना है चोटा-चोटा देफिनेशन बाते चल날 की किस तरीके से इसको लिए उपयोगी हुआ कि नहीं आप लोगों को इससे help मिल रहा है या नहीं comment section में बताईएगा अगर आप लोग को लगे कि और भी इस तरीके के आप लोग वीडियो चाहते हैं तो आप लोग बताईएगा उसके बाद फिर next अपन देखेंगे इसके बाद इसके अलावा जो ह प्लेडिस्ट में जाके आप लोग चैनल या फिर चैनल के प्लेडिस्ट में जाके भी आप लोग देख सकते हैं तो आज हम लोग अभी वर्ण एवं धौनी के वाले इकाई जो टॉपिक है वो कवर करेंगे ठीक है आई होप आप सब को यह वीडियो पसंद आएगा अगर लोग पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिये चैनल को सब्सक्राइब की जाधा जाधा शेयर कीजिए ठीक है तो हम लोग स्टाट करते हैं देखी एकदम बेशिक से सबसे पहले वर्ण यहां देखिए वर्ण और धौनी अपना टापिक है वर्ण क्या होता है वर्ण भ कि आपको 12 इञाद रखनी है, ना ये पूरा तरीके से आप को याद होना चाहिए, ठीक है, आप नहीं याद की हैं तो फिर याद करके रmental कीषे के शेकर यह नहीं नुगत मफ़टत इंप जो तो Все एसके बाद आता है स्वर्ण जो स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं जिन वर्णों कि दूसरे वरणों की सहायता नहीं लेनी पड़ती जो स्वतंत्र रूप से बोले जाद सकते हैं वह वरण कहलाते हैं स्वर कहलाते हैं टोटल स्वर की संख्या कितनी है, तेरा, ये क्या रहते हैं, स्वतंत्र होते हैं, किसी दूसरे वर्ण की सहेता नहीं लेनी पड़ती हैं, इंकी उच्चारण में, आ, ई, ई, उ, उ, री, इ, ए, ओ, अ, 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 अ अम और अहा, ठीक है, तो ये कितने स्वर हुए आपके तेरा स्वर, ठीक है, लेकिन इन दोनों को याद रखीएगा, अम और अहा को, ये जो अम का निसान है और ये अहा है, ये दोनों को अयोग वा कहते हैं, न तो ये पूरे स्वर हैं, आधे स्वर हैं, पूरे स्वर नहीं है और पूरे वेंजन नहीं है, स्वर के बाद प्रयूक्त होते हैं और वेंजन के पहले प्रयूक्त होते हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, अयोगवा कहा जाता है, तो अम और अह अयोगवा है, स्वर में इनकी गिं स्वरों की सहायता से बौले जालेoire वर्ण को तो कितने तैस अब इसी को देखना है इसमेंppe सांतस्त अंतस्त है उक्षिप्त है उसम संगर्सी है संयोक्त वियंजन है यही सब चीज को देखना है इसी को पूछता है ठीक है तो अपने को वियंजन अब अपन डीटेल में पढ़ेंगे ठीक तो अब सबसे पहले यह तो आपको याद रखना है पूरा यह आप लिख लीजी एक थोड़ा बड इसको याद रखना है ठीक है कचट त तो यह पहला पहला है कचट अब पहला अगर याद नहीं आया तो इसको पहले याद रख लिजेगा उसके बाद याद आ जाहएगा आपको तो यह जो टोटल एक वर्ग में पाँच वर्न है 1-2-3-4-5 और कितने हैं 25 तो इस पर्षव रवंजन होते हैं कर गल्द के लिए तालू याने आपका जो यह वो मुर्धन क्या होता है जो जीब के उपर वाला पोर्शन ठीक है यह इसके उपर वाला जो पोर्शन है है। दात के ऊपर वाला पर्शन took है जब आप ट बोलते हैं तो ट बोलके देखि कहांसे टंच हो रहा है उपर से जहांसे टंच हो estás हो रहा है उसीं को मोरणने कहते हैं उपर वाले portion को दात के ठीक है धन दात उस्ट होंट दालू यह होता है जीब होता है टालू मतलब तो जीन के प्रयोग के लिए गला, जीब, यह मुर्धन यान उपर वाला हिस्सा, दात और होट का प्रयोग करना पड़ता है जिसके इस पर से यह उच्चारण किया जाते हैं उनको क्या कहते हैं इस पर सभी एंजन कहते हैं और वर्गी क कहते हैं क्यों कि वर्ग में भी भाजी तैसलिए कहते हैं टोटल नंबर टोटल कितने नंबर होते हैं इसके इस पर सब इंजन के 25 इसपर सब इंजन होते हैं ठीक है यह समझ गए आप लोग यह पूरा लिखेगा इसके इधर यह जैसे लिखा वैसे ही नोट करना है इस पर सवेंजन होते 25 ठीक अब यहां पर आप देखेंगे कंठ अब इसके यह वाले वर्ग के सामने आप लिखें कंठ क्योंकि यह कंठ से बोले जाते हैं मतलब गले से बोले जाते हैं इनका उच्चारण इस्थान क्या है तो इनी का निम्न का उच्च मतलब जीब है इनिका उच्चारणिस्थान मुर्धन्य है मतलब उपर वाले हिस्सा इनका उच्चारण इस्थान दंत है मतलब डायांत और इनका उच्चारण इसे याद रखेए किती एँटी में अशीष कुछे इसको अब से हो आप लिखा यहां कंड तकह से विलुट बैilly-शिश्च चानलेगे लेकिन आपको ऐसे अगर याद रखने है तो आपको इस पर्च करके देख सकते हैं तो याद रख लिए नहीं है तो फिर यह टेक्निक याद रखिए इसमें जल्दी बनेगा ठीक है वहां पिर क्या दिक्कत हो जाता है फिर अगर ऐसे में आप इस पर्स करकर के देखते रहेंगे तो ठीक है तो आप वैसे याद रख सकते तो इस तरीके से भी आप लोग याद से हो रहा है तो इस तरीके से भी आप लोग याद रख सकते हैं मैं आपको दूसरा तरीका बता रहा हूं इस तरीके से चार्ट के फॉर्म में भी आप लोग याद रख सकते हैं अब यह होगे आपका यह ध्यान रख लिया आप अब इसमें याद रखना आप लोगों को इस सुर और व्यंजन दोनों के बीच के हिस्से होते हैं ये इसको कन्ठ तालू दंथ ओष्ट इसको सटाने से परस्पर सटाने roz pano का उच्चारन होता है क्या होता है कंठ तालू दंत ओष्ट को मतलब मतलब जीब होट इसको परस्पर सटाने से एक एक बार थोड़ा थोड़ा देर के लिए ठाच होता है ठीक है तो परस्पर सटाने से इनका उच्चारन होता है लेकिन यह पूरी तरीके से उनका उच्चारन नहीं पढ़ता यह यह न ब्तभ पूरुणता स्वार है न थो इसको अर्थ्षौर कहते हैं ठीक है तो अन्तष्थ मतलब i amflu Kanja taloo कर तालू मुरधनी कंट तालू दंतो परसपर सटाने से उत्पन drug होते लेकिन पूरी तरीके से नहीं सटाना पड़ता मतलब देखिए आप य र ल व पूरी तरीके से नहीं सटाना पड़ रहा है थोड़ थोड़ शटाना पड़ रहा है तो वही इसी को कहते हैं अंतस्थ ठीक है? देखिए य र ल व अंतस्थ है तो अंतस्त वेंजन कौन-कौन से हैं, ये ध्यान रखना है, ये र लव, इन चारों के सामने अंतस्त लिखना, ये र लव, अंतस्त है, ये अंतस्त वेंजन की संख्या कितनी है, चार है, ठीक है, न तो ये स्वर और वेंजन दोनों के बीच में आते हैं, और कंट, तालू, द या अंतस्त चार्ठ हो व्यंजन को अंतस्त व्यंजन केते हैं थीक है उसके बाद उसमें है संघर्ची सच सटकून का सच्च्च्चे के लिए क्या होता है जिन वरनों का उच्चारण एक प्रकार की रगड या संघर्स से उत्पन होता है उसमें संघर्सी विंजन के लाते हैं देखिए आप श, स, ह थोड़ा रगड से उत्पन हो रहा है ना ये तो यह इसको कहते हैं उसमें या संघर्सी विंजन तो यहाँ पर आपका जो हो जीब है वो रगड से उत्पन हो रहा है थोड़ा स, श, स, इसका उचारण करके देखना तो यहाँ पर चार्थ हो उसमें या संघर्सी विंजन रहते हैं अब तीसरा देखिए संयूक्त विंजन संयुक्त वेंजन का मतलब जो स्वतंत्र नी होते जिनके उचारण के लिए किसी दूसरे वेंजन की सहायता लेनी पड़ती है जैसे कि क्ष, त्र, ग्य, स्र ठीक है दो वेंजनों के मेल से बनते हैं कि कि देखिए ये किसके मेल से बने होए न नीचे में इसको आपको याहाद रखना है कि धयान रखना है जो किन schemal से बनता है करके को कि कि नीचे हलन्हत है उसे रिख से उसक्राण का स है Шब बने है यह देखिए ट और सबरके मिलने से बनाएए यह याद रखेगा जो बॉक्स मेले के से मिलने से बनाए चारों किसे के में कहते हैं तो टल संक्ष्या चार होती है इनकी आप से 4 ठीक है अब उक्षिप्त का और और हर बंगया जद मेंगने कोए हैं ज्यक है जो जीब है जीब जो है इसका प्रयोक करते समय उपर मुर्धन्य को टच कर रही है ये दाग के उपर वाले हिस्से को और टच करके तुरंत नीचे आ जा रही है तो जब जीब मुर्धन्य को टच करके तुरंत नीचे आ जाती है तो इसको उक्षिप्त वेंजन कहते हैं इसलि कितने हैं ये वाले संयुक्त वेंजन कितने हैं ये चार ठीक है दो वर्वेंजनों की सहता लेनी पड़ी उक्षिप्त या द्विगुण वेंजन हैं अंगा और अड़ह ठीक है तो यह होगे आपका पूरा वेंजन अब देखिए स्वरों को भी पूछता है स्वर को पूछेगा कि ये जो स्वर हैं तेरा स्वर ये कहां से इनका जो उच्चारन इस्थान कहां है इनका उच्चारन इस्थान कहां है क्या है अ का उच्चारन इस्थान क्या है एक का उच्चारन इस्थान क्या है तो हम लोगों ने वेंजन को तो देख लिए टेबल से ठ ठीक है तो देखिए स्वर का उच्चरण इस्थान देखने के लिए हम लोग यहां पे देखिए यह जो बनाए है आपकंट तालू मुर्धन दंत ओष्ट इसके पैरलल पैरलल में इधर लिखना है आपको आ पहले मैं जितना बता रहा हूं वो ऐसे ध्यान रखना है ठीक है य यहां पर लिखना है इसको छोड़ देना है यहां पर आएगा उष्ट के सबसे सामने आएगा जब आप इसको लिखेंगे तो इसी पैटन में आपको लिखना है ठीक है इसको छोड़ देना है इसके बाद क्या आता है ए ए ए रि उसके बाद आता है तो ए यहां पर आएगा कंट प्लस तालू ए ए और कंट प्लस दंथ अब यहाँ पे देखिए कंट प्लस तालू यह दोनों को जोड़ के यहाँ पे लिखा हूँ कंट प्लस दंथ यह दोनों को जोड़ के यहाँ पे लिखा हूँ और दंत प्लस ओस्ट दंतोस्ट उसको जोड़के यहाँ पे लिखा हूं इस साइड तो यहाँ पे लिख लेंगे आप कंट प्लस तालू इंका जब यह जो स्वर होते हैं इनका उचारण इस थान दोनों दोनों पे होता है तो इसको जोड़के भी लिखना पड़ेगा ना ए- δ औ याद रखना है उसके बाद आप लोग पूरा याद हो जाएगा आपको इसी क्रम में लिखने का प्रैक्टिस करिएगा आई फिरहरा में लिखना है उसके बाद पिर पःडिको बीच में लिखना है उसके बाद आपको लिखना है मishing इब नहां उसके बाद य के बाद ए्रल उसके बाद ह कर अधि योरल उसके बाद हे और शकर का छसथ देखिए यहां पर सटकोन का सा पहलेडा स कंदेखे अ ए आएक पुर वम ठीकक है क्या होगा उसका सथान भी ययाद रखना है तो समझ गए उसके बाद पिर अमनी में यह सीक्वने आपको बार-बार प्रेक्टिस करके देखना है इस सिक्वन्स में लिखेंगे अब आपको पूछेगा आा का उच्चारन इस्थान कौन सा है तो आ कहां से आ रहा है कंठ का सामने है लिखा हुआ है कंठ से उच्चारनिस्थान हो रहा है र का उच्चारनिस्थान कहा है मुर्धन र मुर्धन उच्चारनिस्थान है स का उच्चारनिस्थान दंत है उ का उच्चारनिस्थान ओष्ठ है यहाँ पे सामने लिख रहे हैं इसके पैरलल पैरलल में अब आप देखो एक उच्चरानिस्थान, एक उच्चरानिस्थान, कंठ प्लस तालू, दोनों जगा है, एक उच्चरानिस्थान, ओक उच्चरानिस्थान, कंठ प्लस दंत दोनों जगा है, अब देखिए व और फ ये वेंजन है, लेकिन व और फ अगर कहीं व देगा, और अ तो और फको आप अलग से लिखे रहे ना अगर यह नहीं दिया तो पिर अंत दंत और ओस्ट में आएगा ठीक है कंट प्लस दंत क्या है ओ और ओ यहां से उच्चारनिस्थान होगा इसका यह ठीक है तो यह आप लोग समझ गए अगर आपको पूछेगा कि कौन से स्वर का किया चीज होता है ठीक है अब क्या देखेंगे अलप प्राण और महा प्राण तो इसके उच्चारनके लिए जिन वरणों के उच्चारन के लिए वाईू का प्रक्षेपनश्श्य इकडम कम या नहीं के बराबर हो मूँ कूpower या नहीं के बराबर निकले तो वह होते हैं अल्पप्राण कहे जाते हैं वायू जो मुझे जो वायू निकलेगा वो एकदम कम या न के बराबर निकलेगा वो अल्पप्राण ठीक है यहां पर आपको लिखना है उपर इसी के उपर में लिखना है अल्पप्राण महाप्राण तो एसे definition से समझना चाते हैं तो देखिए वायू कम निकले मुझसे अल्प प्राण महाप्राण क्या है वायू मुझसे बहुत ज्यादा निकले अधिक मात्रा में निकले वह महाप्राण है तो अल्प प्राण के लिए देखिए पहला तीसरा और चौंथा नमबर का पांचव आएगा अल्पप्राण फिर दूसरा महा प्रण अल्पप्राण नहिसे याद रखेंग का पहला तीसरा पांचवा और अंतुर उता हो भी आरपण अंतरगत आता है तो पहला चौथा अलप प्राण पढ़ा रहा हूं ना पहला चौथा और यह च्छटवा नंबर प्लस अंतस्त यह लव अब इसमें देखिए जब आप बोल रहे हैं यह लव वायू एकदम कम निकल रहा है ठीक है तो यह अलप प्राण हो गया तो यह पहला तीसरा पांचवा और यह अंतस्त यह मिलके बनते हैं अलप प्राण ठीक है महा प्राण वायू मूँ से बहुत अधिक निकले दूसरा चौथा और उस्म व्यंजन दूसरा नंबर का वर्ग देखो यह ख छ थ थ थ फ और उस्म में तो है ना स श स ह ज्यादा संघर्ष से निक महा प्राण हो जाएगा तो दूसरा और चौथा वर्ग प्लस उस मुवेंजन उस में संघर्षी यह हो जाएंगे महा प्राण तो अगर आप यह नहीं रखना है याद तो यहां से सीधा इसके उपर में लिख लो अलपरन महा परन महा परन यह डारेक्ट याद रहेगा यह है याद करने का तो यह आप तरीके से आप लियाद कर सकते हैं और दो चीज और पूछेगा अघोस और सघोस ठीक है अघोस और सघोस ठीक है तो इसको भी समझते हैं अघोस और सघोस क्या होता है अघोस जिन वरणों के उच्चारण में जिन जिनके उच्चारण में स्वर तंत्रियों में कमपन अधिक हो, वो सघोस कहलाएंगे, ठीक है, तो कमपन अधिक हो, वो सघोस, जिनके कमपन कम हो रहा है, अगोस, अब यहाँ पे दो जगा, दो वर्ग की उपर में अगोस, अगोस लिखना है, बाकि तीन में सघोस, सघोस, सघोस लिखना है, तो अगर आप यहां पर आपको पहचान पाएंगे तो यहां पर आसानी से पहचान पाएंगे उसको तो ये टेबल अगर आप याद रखे हैं तो आपका ये टेबल से पूरा कोश्च्चन अवरनका जो है लगभग सॉल हो जाएगा पूरा अब इसको कहते हैं अनुनासिक है या पंचमाक्षर कहते हैं यह पाचव प्रत्यकवर्ग का पाचवा जो है न वह अनुनासिक या कुछ कुछ चीज चूटी हुई है इसको और वीडियो में देख लेंगे लेकिन इतने से आपका मैक्जीमम कोश्चन सॉल हो जाएगा ठीक है तो आई तो इसका स्क्रीन शॉट लेजिए आप लोग ठीक है तो आप लोग इस टेबल को बनाईए ए टेबल को जिस तरीके से मैं बनाना बताया हूं उस तरीके से बनाकर याद करना है लिख लिख के इस तरीके से लिख के देखना है और लिखेंगे तो आप पूरे तरीके से आपको याद हो जाएगा तो I hope आप सब को कुछ सीखने के लिए मिला होगा कुछ याद करने का तरीका समझ में आया होगा अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जदा जदा शेयर कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिन वंदे मातरम